8 अक्टूबर 2020 की शाम को mumbai police commissioner parambir singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उसमें आरोप लगाया कि दो छोटे मराठी चैनल और republic tv ने पैसे देकर TRP खरीदी। उसके बाद हंगामा खड़ा हो गया। इस सनसनीखेज खुलासे के साथ ये प्रश्न उठ गया, क्या TRP खरीदी जा सकती है और इस TRP खरीद स्कैम में कौन-कौन से चैनल शामिल हैं। नमस्कार, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं factSheet. आज हम इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे।
लिख सकते हैं तो लिखिए, बोल सकते हैं तो बोलिए, और चिल्ला सकते हैं तो चिल्लाइए। और अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो जो चिल्ला रहा है उसके साथ खड़े हो जाइए।
8 अक्टूबर को हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में mumbai police commissioner parambir singh ने आरोप लगाया कि republic tv और दो छोटे मराठी चैनल पैसा देकर TRP अपनी बढ़ा रहे हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं TRP होता क्या है। दोस्तों, आपने barc का नाम सुना होगा, broadcast audience research council. BARC वो संस्था है जिसने पूरे देश भर में 30,000 पैनल्स लगा रखे हैं, या कह लीजिए इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लगा रखी है आपकी टीवी में, जिससे ये पता चलता है कि कौन सा चैनल ज्यादा देखा जा रहा है, कौन सा चैनल कम देखा जा रहा है। ये वीकली रिपोर्ट अपनी प्रसारित करता है हर थर्सडे को, इसीलिए थर्सडे को न्यूज रूम में ज्यादा मारामारी होती है। इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है कि जितने भी चैनल पर एडवर्टाइजमेंट आते हैं वो इस TRP के बेसिस पर आता है। जिसकी TRP ज्यादा है उसको ज्यादा एडवर्टाइज मिलता है और जिसका TRP कम होता है उसको एडवर्टीजमेंट कम मिलता है। तो क्या एडवर्टीजमेंट मिलने का केवल यही पैमाना है? क्योंकि पिछले कई सालों से एनडीटीवी जैसा न्यूज चैनल इस TRP के काउंटडाउन में 10 नंबर से बाहर रहा है, लेकिन फिर भी अगर आप उसे देखेंगे तो एक बड़ा क्रंच जो होता है वो उसको मिलता है एडवर्टीजमेंट के रूप में। ऐसा क्यों होता है? जो यहां पर परमबीर सिंह ने दावा किया है कि केवल TRP के बेसिस पर एडवर्टीजमेंट का घपला हो रहा है, इसमें एक लूप होल है कि जो भी एडवर्टाइजिंग कंपनीज हैं वो केवल TRP के बेसिस पर एडवर्टीजमेंट नहीं देती हैं। जैसे अगर republic bharat मुंबई में देखा जाता है या गांव में देखा जाता है, जो भी चैनल छोटे शहरों में ज्यादा देखे जाते हैं उनको कम एडवर्टीजमेंट या कम पैसे वाला एडवर्टीजमेंट मिलता है, और जो इलीट क्लास में देखा जाता है उनको ज्यादा पैसे वाला एडवर्टीजमेंट मिलता है, भले ही उनका TRP कम हो, जैसा एनडीटीवी के साथ होता है। आज 8 अक्टूबर को ये रिपोर्ट आई है। अक्टूबर को ही क्यों आई, इससे पहले क्यों नहीं आया, इसके बाद क्यों नहीं आया? दोस्तों, आज से 2 दिन पहले 6 अक्टूबर को NBSA, new broadcasting standard authority, जो इस पर रेगुलेटरी बॉडी है कि कौन सा न्यूज चैनल सही न्यूज दिखा रहा है, कौन सा गलत दिखा रहा है, उसके चेयरमैन है जस्टिस ए के सीकरी। उन्होंने 6 अक्टूबर को द वायर न्यूज के एक पत्रकार की शिकायत पर एक फैसला सुनाया, जिसमें उन्होंने आज तक पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। जी न्यूज, इंडिया टीवी और एबीपी पर भी कार्रवाई करने की बात कही है। ये जुर्माना क्यों लगाया गया है एक लाख रुपए का? क्योंकि इन लोगों ने सुशांत सिंह राजपूत मर्डर केस में गलत न्यूज चलाया था, फर्जी न्यूज चलाया था TRP बढ़ाने के लिए। इनको अपॉलजी भी ब्रॉडकास्ट करनी है एक सप्ताह के अंदर, लेकिन जब तक ये अपनी अपॉलजी ब्रॉडकास्ट करते उससे पहले प्रेमवीर सिंह एक नया सिगुफा लेकर आ गए हैं। अगर TRP केवल मुंबई में बढ़ाने से republic tv का बढ़ जाता है तो फिर इससे पहले आज तक या India Today जो पिछले लगभग 10 से 12 सालों से नंबर वन होने की घोषणा करता है, क्या उसने पैसे नहीं दिए थे? उसकी गारंटी कौन लेगा? अगर मान लीजिए कि मुंबई में पैसे दिए गए हैं तो भी republic tv मुंबई में सबसे ज्यादा देखे जाना वाला चैनल होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। मुंबई में जहां पर प्रेमवीर सिंह एक दावा कर रहे हैं कि ये पैसा देकर TRP खरीदी गई है, व्यूअरशिप खरीदी गई है, वहां पर republic tv नंबर वन नहीं है। पहली चीज ये इनकी कहानी में झोल मिलता है। जो republic tv पूरे देश में नंबर वन आया है उसकी मेन वजह है यूपी और बिहार के लोग उसको ज्यादा लाइक कर रहे हैं, ज्यादा व्यूअरशिप मिल रही है। दूसरी बात करते हैं, दावा किया गया है कि चार सौ रुपए पर मंथ देने पर इन्होंने देखना शुरू किया लोगों ने, और ऐसा मतलब हिंदी समझने वाले लोग इंग्लिश न्यूज चैनल चलाकर छोड़ के जाते थे बारह घंटे। अब आप इसको देखिए कि चार सौ रुपए महीने में कोई ऐसा क्यों करेगा? अगर आपको पता हो तो मुंबई में अगर 100 यूनिट तक आपका बिजली का बिल है तो आपको चार रुपए पर यूनिट देना पड़ता है, और अगर 100 यूनिट से ज्यादा हो जाता है तो आपको लगभग 6 से 7 रुपए देना पड़ता है। मतलब कि अगर आप 100 यूनिट बिजली खर्च करते हैं तो आपको केवल 400 रुपए देने पड़ेंगे, लेकिन अगर आप 110 यूनिट खर्च करते हैं तो आपको 660 रुपए देने पड़ेंगे, मतलब कि 260 रुपए का तुरंत नुकसान हो जाएगा। तो आप कोई ऐसा चैनल क्यों देखेंगे जिससे आपका कोई फायदा ना हो और 260 रुपए ज्यादा देना पड़े? और आपको ये चैनल सब्सक्राइब करने के लिए भी 40 से 50 रुपए खर्च करने पड़ेंगे। मतलब आपको 300 रुपए का खर्चा है और आपको मिल रहे हैं 400 रुपए, और आप पूरे दिन मतलब दिन में 12 घंटे एक ही न्यूज चैनल देख रहे हैं, और वो न्यूज चैनल देख रहे हैं जो आपको समझ में नहीं आता, केवल 100 रुपए के लिए पूरे महीने भर। क्या आप ऐसा करने के लिए तैयार होंगे? मुझे नहीं लगता है ऐसा कोई भी देश का आदमी होगा जो 100 रुपए के लिए इतनी बड़ी चोरी करने के लिए तैयार हो जाएगा, अपने घर की शांति भंग करेगा। अब आते हैं इसके दूसरे पहलू पर। अगर मुंबई पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है तो पहला प्रश्न ये उठता है कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में republic tv के रिपोर्टर्स को शामिल क्यों नहीं होने दिया जाता। दूसरा प्रश्न आता है कि अगर FIR में India Today का नाम था, जो हंसा कंपनी ने हंसा कंपनी क्या है? ये barc की एक कॉन्ट्रैक्टर कंपनी है जो डब्बे लगाती है, तीस हजार डब्बे जिसने लगा रखे हैं। कहाँ लगा रखे हैं किसी को नहीं पता। आज तक हमने कभी किसी न्यूज में कहीं भी देखा नहीं, सुना नहीं कि किसके घर पे ये डब्बे लगे हुए हैं। लेकिन हंसा को पता चलता है कि उसके दो एम्प्लाई ऐसा गलत काम कर रहे हैं। वो अपनी जांच करती है barc के साथ मिलकर और वो FIR में India Today का नाम देती है। अब अगर India Today का नाम उस FIR में है तो एटलीस्ट परमबीर सिंह को मेंशन करना चाहिए था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हमें इस फलाने चैनल के अगेंस्ट में FIR मिली थी, मैंने जांच किया और उसमें इनके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है। लेकिन वो मेंशन नहीं करते हैं। जब republic TV FIR copy public कर देती है, सबके सामने चिल्लाना शुरू करती है, तब परमबीर सिंह का दूसरे दिन हमने जो है India Today के खिलाफ जांच किया है, कोई साक्ष्य नहीं मिला है। अगर आपको साक्ष्य नहीं मिला था तो कम से कम उसी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको बताना चाहिए था कि India Today के खिलाफ ये कार्रवाई की मांग की गई थी जिसमें हमें कोई साक्ष्य नहीं मिला है। लेकिन India Today का aaj tak चैनल दंगल हो या हल्ला बोल, वो republic tv TRP चोर है नाम से कार्यक्रम करता है। वो एक बार भी मेंशन नहीं करता है कि एक्चुअल में जांच उसी के खिलाफ चल रही थी और हम निर्दोष पाए गए। ऐसा क्यों होता है? निर्दोष पाए गए थे तो वो तो अनाउंस कर सकते थे कि हाँ हम निर्दोष पाए गए हैं, लेकिन दोनों चैनल मेंशन नहीं करते हैं। पुलिस जो है, मुंबई पुलिस, उसका भी मेंशन नहीं करती है, जो पूरी तरह से गलत था। तीसरी बात करते हैं कि अगर उसी धारा में उन्हीं दो लोग को जो एम्प्लॉय थे हंसा कंपनी के, उनके निशानदेही पर दो चैनल्स, मराठी चैनल्स के promoters को गिरफ्तार किया गया, तो उसी नियम के हिसाब से अर्नब गोस्वामी को उसी समय गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? अगर उन दोनों लोगों ने, गिरफ्तार किए गए लोगों ने तीन लोगों का नाम लिया तो दो लोगों को गिरफ्तार किया गया, तीसरे आदमी को क्यों छोड़ दिया गया? aaj tak ने अभी तक या India Today ग्रुप ने अपना अपॉलजी अभी तक जारी क्यों नहीं किया है? वो किस चीज का इंतजार कर रहा है? aaj tak, जी न्यूज, India TV और एबीपी, इन तीनों के खिलाफ जुलाई से कार्रवाई चल रही है। सुशांत सिंह का मर्डर होता है चौदह जून को। जुलाई में इनके खिलाफ FIR या कह लीजिए शिकायत दर्ज होती है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में कि ये लोग सुशांत सिंह के परिवार को और सुशांत सिंह को मलाइन करने का अटेम्प्ट कर रहे हैं और फर्जी खबरें चला रहे हैं। उस समय भी मानवाधिकार आयोग भी खिंचाई करता है इन लोगों की और इनसे अपॉलजी की मांग करता है। aaj tak एक ऐसा चैनल है जो कहता है कि उसे खेद है, गलत खबर चला दी, लेकिन वो अपॉलजी नहीं मांगता है। बाकी चैनल्स उस पर कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। फिर उसी और ये लोग फर्जी खबर चलाते हैं और उसके बाद इनके खिलाफ जो है एनबीएसए में शिकायत होती है। जस्टिस सीकरी कोई छोटे मोटे जज नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के जज हैं और उनको साक्ष्य मिलता है कि ये लोग गलत कार्रवाई में शामिल हैं, इसलिए इनके ऊपर एक लाख रुपए का जुर्माना भी लगता है और इनसे पब्लिक अपॉलोजी मांगी जाती है। और केवल पब्लिक अपॉलोजी नहीं मांगी जाती, इनको ये भी कहा जाता है कि अपॉलोजी देने के बाद, पब्लिक ब्रॉडकास्ट करने के बाद सात दिन के अंदर आपको एक सीडी में उसका साक्ष्य भी एनबीएसए में जमा कराना पड़ेगा, साथ में एक लाख रुपए का चेक भी देना। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं, क्या आप TRP देखकर कोई न्यूज चैनल देखना शुरू करते हैं? TRP की बात होती जरूर है, लेकिन हमें जो चैनल पसंद है, किसी को एनडीटीवी पसंद है, किसी को republic bharat पसंद है, किसी को aaj tak पसंद है, किसी को न्यूज 18 पसंद है, किसी को न्यूज 24 पसंद है। न्यूज 24 राजीव शुक्ला कांग्रेस नेता का चैनल है। क्या republic tv और aaj tak किसकी ज्यादा लोकप्रियता है? इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि YouTube पर मैंने 8 अक्टूबर को सात बज के पचास मिनट पर YouTube चैनल देखना शुरू किया। सात बजकर पचास मिनट पर aaj tak पर जो व्यूअर थे उनकी संख्या थी बारह हजार पांच सौ नवासी और republic bharat पर थे उनहत्तर हजार पांच सौ तिरालीस, लगभग पांच से छह गुना ज्यादा republic bharat पर ज्यादा व्यूअर थे YouTube पर। 9 अक्टूबर को बारह बज के तीस मिनट दोपहर के समय मैंने फिर से चेक किया तो aaj tak पर उस समय छह हजार तीन सौ तिरानवे लोग देख रहे थे और republic bharat को चालीस हजार दो सौ अट्ठासी लोग देख रहे थे, लगभग सात गुना ज्यादा लोग देख रहे थे। अब यहां पर YouTube पर तो कोई TRP नहीं चल रही है, फिर यहां पर लोग republic bharat ज्यादा क्यों देख रहे हैं? हो सकता है वो पागल हो गए हों, हो सकता है उनको चार सौ रुपए मिले हों, लेकिन ये आम जनता पर आरोप लगाना कि चार सौ रुपए में आप बिक गए हैं, ये सरासर गलत। अगर चार सौ रुपए में मुंबई के लोग बिके भी तो मुंबई में republic bharat या republic tv नंबर वन क्यों नहीं है? होना चाहिए था, अगर लोग बिक गए थे तो नंबर वन आना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो ये परमबीर सिंह की पूरी थ्योरी फेल हो जाती है, पूरा सब कुछ गड़बड़ झाला होता है। इससे ये स्पष्ट होता है कि ये कार्रवाई विशुद्ध राजनीतिक कार्रवाई है। धन्यवाद, जय हिंद।